आपका आपके इस know your legal rights channel पे सभी का स्वागत है। मैं एडवोकेट SC. Kanojia आज आपको मैं बताने वाला हूं कि Blank Stamp Paper पे signature करना इतना खतरनाक है और इसका आपके खिलाफ क्या मिसयूज किया जाता है और किया जा सकता है। अगर यदि आपसे किसी ने भी Blank Stamp Paper पे फोर्सफुली signature ले ली है, जबरदस्ती signature ले ली है, तो आपको क्या करना चाहिए, इन सभी चीजों के ऊपर हम बात करेंगे। यदि आप लोगों ने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि सबसे पहले हर वीडियोज की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। दोस्तों चलिए अब इसकी शुरुआत करते हैं। दोस्तों, यदि आप लोगों ने किसी भी Blank Stamp Paper पे signature की है या फोर्सफुली किसी ने आपसे उस पे signature करवा ली है Blank Stamp Paper पे, जो आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, तो इसका क्या इफेक्ट हो सकता है? दोस्तों, इसका इफेक्ट ये हो सकता है कि यही Blank Stamp Paper जिस पे आपने signature की है, इसे कोई भी फ्यूचर में आपके खिलाफ गलत इस्तेमाल कर सकता है। जैसे कि आपने Blank Stamp Paper पे सही तो कर दी है, लेकिन आपको पता नहीं कि उस पे क्या सामने वाले ने लिख लिया है। कुछ भी लिख करके आपके खिलाफ सबूत के तौर पर पेश कर सकता है कि आपने ये जो है लिख के उसको दिए थे और आपने सही की थी। तो Blank Stamp Paper पे सही कर दी है, फोर्सफुली की है, तो आपको इसके लिए क्या करना चाहिए? यदि आपको पहले पता चल गया कौन से ऐसे Blank Stamp Paper पे सही की है, तो सबसे पहले आप पुलिस स्टेशन में जाकर के जिस Blank Stamp Paper पे आपने सही की है उसकी एक एनसी लिखवाइए पुलिस स्टेशन में जाकर के कि आपका वो ब्लैंक पेपर जो है वो मिस हो चुका है। और यदि किसी ने जबरदस्ती Blank Stamp Paper पे आपसे सही करवा ली है तो आप उस व्यक्ति के खिलाफ पुलिस स्टेशन में जाकर के एफआईआर लॉन्च कराइए, ताकि आपका जो वो Blank Stamp Paper पे जिस पे आपने फोर्सफुली सही की है उसका मिसयूज फ्यूचर में न कर सके किसी भी हालत में। तो आपको ये एफआईआर करना जरूरी रहेगा। यदि आप एफआईआर नहीं करते हैं और आपके खिलाफ वो सबूत के तौर पे पेश किया जाता है तो वो आपको फिर फ्यूचर में मान्य होगा। तो दोस्तों, Blank Stamp Paper जिस पे आप सही किए हैं उसे आपके खिलाफ मिसयूज किया जा सकता है, ये ध्यान में रखिए। यदि आपने कोई प्रॉपर स्टेप नहीं लिया तो आपके खिलाफ वो मिसयूज किया जा सकता है और आप फ्यूचर में यानी भविष्य में आपको बहुत नुकसान हो सकता है। यदि ये आपको नुकसान नहीं उठाना है तो आपको प्रॉपर प्रोसीजर करना है, वो है पुलिस स्टेशन में कंप्लेन करना और पुलिस स्टेशन में मिसिंग कंप्लेन करना यदि आपका वो पेपर जो Blank Stamp Paper है उस पर सही हुई है और वो मिस हो चुका है। तो दोस्तों, यदि ये आपको वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक जरूर कीजिए और ये सेम जानकारी जिसे भी जरूरत है ऐसे लोगों में इस वीडियो को शेयर कीजिए। और अभी तक यदि मेरे इस चैनल को आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ प्लीज़ मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशंस आपको सबसे पहले मिले। Thank you, धन्यवाद।